किसान साथियों नमस्कार, मैं एक किसान हूँ, मेरा नाम पंकज, समस्तीपुर बिहार से हूँ। आप लोग को हमारे चैनल Pankaj Farming पर स्वागत है। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे करेला की 1G, 2G, 3G कटिंग के बारे में और करेला की खेत में कब स्प्रे करें और कौन सा दवा का उपयोग करें। किसान साथियों, वीडियो के अंत तक बने रहें। हम बारी बारी से आज इस विषय पर बात करेंगे। किसान भाइयों, जब हम करेला की खेती करते हैं, बीज लगाते हैं, तो बीज बोने के बाद जब पौधा एक फीट यानी एक हाथ का हो, तब उसके बाद में जो मेन पौधा जो है उसके बगल से, जिसे आप <coughs> शाखा भी बोल सकते हैं, तना भी बोल सकते हैं, बहुत सारा तना निकलता है, बगल से बहुत सारा तना निकलता है। और जब तक हमारा पौधा अलान या मचान कह सकते हैं, उसके ऊपर चाहे मंडप कह सकते हैं, उसके ऊपर न चढ़ जाए, तब तक हम सभी शाखा को कटिंग करते रहते हैं। उसे ही 3G 2G कटिंग कहते हैं। जैसे आप हमारे खेत में देख रहे हैं, हम <clears throat> अच्छे से जो है जितना भी तना निकला हुआ एक मेन तना को ऊपर चढ़ाए हैं और जितना भी तना है सभी को हम कटिंग कर रहे हैं। ये एक दिन में संभव नहीं है, एक बार हम काट देंगे, फिर निकलेगा, फिर दोबारा काटेंगे, फिर निकलेगा, बहुत सारा तना निकलते रहता है और उसका हम कटिंग करते रहेंगे। नहीं तो जितना भी तना निकलेगा पौधा आगे की ओर न बढ़ के यही तना जो है ज़मीन का जो ताकत होगा, जो पौधा का मेन ताकत है वो खींच लेता है और उन्नति और विकास रुक जाता है पौधा का। इस सभी शाखा को, तना को काटते रहेंगे दो तीन बार करके और ख़त्म हो जाएगा। करीब आठ दिन पे तीन बार कटिंग करेंगे, फिर हमारा जो है कटिंग हो, हो जाएगा। और ये कटिंग करना ज़रूरी है, इसलिए क्योंकि तना नहीं काटेंगे तो हमारा मेन पौधा मचान के ऊपर चढ़ने में देर कर देगा और दूसरा, तीसरा, चौथा तना से फल और फूल आने की चांस बहुत कम होती है। मेल फीमेल फ्लावर की चांस बहुत कम होती है, इसलिए हम 3G कटिंग अपने पौधों पर करते हैं। अब बात करते हैं हम स्प्रे कब और कौन सी दवा का उपयोग करें। किसान साथियों, हम अपने सब्जी के खेतों में कभी भी स्प्रे करें तो शाम या सुबह को करेंगे, क्योंकि अभी जो है गर्मी का मौसम है और धूप बहुत तेज होता है।
और ज़्यादा टेम्परेचर में कभी भी स्प्रे नहीं करना चाहिए। किसान साथियों, आप देख रहे हैं कि हमारा करेला का पौधा अभी मचान पर चढ़ने चढ़ने वाला ही नहीं, चढ़ चुका है और हमारा करेला का पौधा अभी पचास दिनों का हो चुका है, जो कि हमारे करेले के पौधे में एक दो करके फल भी आ चुका है। और फल जो है पैंतालीस दिन के अंदर में फल आ जाता है पौधा पे और हमारे करेला में एक दो करके फल आ चुका है। पचास दिनों का हो चुका है। हम अभी से पंद्रह दिन पहले कीटनाशक दवा का छिड़काव किए थे। कहें तो पौधा जब फल देने लायक न हो तब तक उसमें टॉनिक का छिड़काव न करें, क्योंकि जब हमारा पौधा फल देने लायक हो जाएगा, तंदुरुस्त रहेगा, हिष्ट पुष्ट रहेगा, तभी टॉनिक का छिड़काव करेंगे, अन्यथा हमारा पौधा जो है कमज़ोर हो, हो जाएगा। हमने पंद्रह दिन पहले कीटनाशक दवा का छिड़काव किया था और सफ़ेद मक्खी जो है नज़र आ रहा था पौधा पर, तो सफ़ेद मक्खी का भी हमने दवा दिया था, जो कि सफ़ेद मक्खी के लिए बादशाह और करीना का छिड़काव किया था। अब हमें पचासवां दिन स्प्रे कर रहे हैं हम, जो कि हमने टॉनिक का उपयोग किए हैं, टॉनिक का छिड़काव कर रहे हैं। टॉनिक में हम तूफान गोल्ड का प्रयोग किए हैं। किसान भाइयों, तूफान गोल्ड अच्छा दवा है, टॉनिक है, जो कि एक लीटर पानी में दो एम एल का उपयोग हम लोग करते हैं और हमने बहुत दिनों से तूफान गोल्ड का प्रयोग कर रहे हैं। किसान भाइयों, पौधा फल देने लायक हो जाए तभी टॉनिक का छिड़काव करें, अन्यथा न करें। किसान साथियों, वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। किसान साथियों, जब तब तक के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगला वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।